नमस्कार दोस्तों, हमारे hi tech technical expert Rao ji YouTube channel में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप लोगों ने अब तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन को चालू जरूर करें, जिससे हमारी सारी वीडियो आपको आसानी से मिल जाए। दोस्तों, आप देख रहे हैं three phase monoblock motor की rewinding का दूसरा पार्ट। अगर आपने पहला पार्ट नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, वहां से आप पहला पार्ट इस वीडियो का देख सकते हैं। पहले पार्ट में हमने आपको इस मोटर को रिवाइंड करने का 36 slot की जो मोटर है 3 फेस की मोनोब्लॉक, इसको रिवाइंड करने का पूरा डेटा हमने पहले पार्ट में आपको दे दिया था। और आपको इसमें हमने 6 सेट डाले हैं, 6 सेट, प्रत्येक सेट में 3 कॉइलें हैं, ठीक है। तो हमने इन सेटों की टोटल कॉइल 18 है। तो हमने सभी कॉइलों के फर्स्ट वाले सिरे डाल दिए हैं। अब सेकंड वाले सिरे हम इस वीडियो में आपको डालकर दिखाएंगे। इसमें सिंपल है, 6 खाने छोड़कर कॉइल के बचे हुए सिरे हैं, जो लास्ट वाले सिरे उनको डाल दें 1 से 8 में, यानी कि बीच में 6 स्लॉट छोड़ने हैं सभी कॉइल में, ऐसा ही करना है। अब धीरे धीरे इनको आराम से डाल दें। पहले पार्ट में हमने बताया था कि कॉइल पहले आप एक कॉइल लें और किसी भी एक स्लॉट में डाल दें और फिर एक स्लॉट खाली छोड़े अगला, फिर एक कॉइल डालें अगले स्लॉट में। तो इस तरह से मोटर में ये डालने के बाद, ये प्रोसेस होने के बाद हमने आपको अच्छे से समझा दिया कि कैसे करना था। जब बाद में सेकंड वाले सिरे बचते हैं तो उनको डाल देना है। उसके बाद देखिए कुछ इस तरह से आपकी मोटर दिखेगी, ठीक है। और ये आपके 6 सेट के 12 तार निकल आएंगे, प्रत्येक सेट में 2-2 तार हैं। अब आपको इसमें स्लॉट पेपर लगाना होगा। ये छः सेट जो हमने डाले हैं, तो हम इन 6 सेटों के बीच में कागज़ लगाएंगे हर एक सेट, ताकि एक सेट दूसरे सेट से टच न हो। एक सेट में 3 कॉइल हैं तो ये 3 कॉइलें अगले कॉइल से टच न हो, अगले सेट की कॉइल से टच न हो, इसलिए हम इसमें कागज़ लगाएंगे, ठीक है। तो अब देखिए कैसे कागज़ काटना है। सबसे पहले आप उसमें थोड़ी जगह बना लीजिए जहाँ पे हमें कागज़ डालना है।
हमें एक सेट के बीच में कागज़ डालना है, फिर दूसरे सेट में डालना है, फिर तीसरे सेट के बाद डालना है, फिर चौथे के बाद डालना है, फिर पांचवें के बाद डालना है। ऐसे हमने कागज़ डालने हैं 6 सेट, जो कि 6 अलग अलग जो सेट हैं आपस में टकराए नहीं, आपस में भिड़े नहीं, इसलिए हम इसमें कागज़ लगाएंगे। इसके अंदर कोई रनिंग स्टार्टिंग नहीं होता। देखिए अब कागज़ को किस तरह से काटना है, देख लीजिए। मैं एक सैंपल आपको दिखा देता हूँ। इस तरह से कागज़ को आपको काटना है। देखिए तो कैंची की मदद से ये 10 नंबर सीट है, 10 नंबर पेपर है। आप 7 नंबर भी यूज कर सकते हैं, लेकिन 10 नंबर बेटर रहता है, अच्छा रहता है, इसलिए मैं इसको यूज करता हूँ। अब इस तरह के टुकड़े बना लीजिए आप, नीचे से इस तरह से थोड़ा काट लीजिए। अब ये 3-3 कॉयलों के जो सेट हैं इनको अलग अलग करना है कागज़ लगा के, ताकि ये आपस में टच ना हो। अगर आपको इस वीडियो में कागज़ लगाना समझ में नहीं आए तो मुझे कमेंट करें, मैं इस पे एक अलग से वीडियो बनाऊंगा और उसमें बताऊंगा कि कैसे आपको कागज़ लगाने हैं। तो इस तरह से कागज़ काट लेते हैं। दोस्तों इस वीडियो का पूरा डेटा, टर्न, गेज, पिच, जो भी कुछ है, टोटल कॉइल लेंथ, कॉइल की कितनी लेंथ है, ये मैंने पहले पार्ट में बता दिया है। आप पहला पार्ट देखने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं, सबसे ऊपर लिंक दिया हुआ है पहले पार्ट का और तीसरे पार्ट का। तीसरे पार्ट में हमने इसके, ये जो आप देख रहे हैं दूसरा पार्ट है, पहले पार्ट में हमने इसका डेटा और तार डालना बताया है और दूसरा पार्ट आप देख रहे हैं, और तीसरे पार्ट में हमने इसके कनेक्शन समझाए हैं डायग्राम से और वैसे भी दोनों तरह से। तो आप दोनों पार्ट ज़रूर देख लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिए सबसे ऊपर, ठीक है। तो कागज़ इस तरह से लगाना है, देखिए तीन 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 कॉयलों के बीच में लगाना है। तीन कॉयल ली, फिर 3 कॉयल के बीच में इस तरह से ऊपर से कट कर दीजिए कागज़ को, ताकि इसे मोड़ा जा सके। आप कागज़ छोटा भी ले सकते हैं, मैं थोड़ा बड़ा यूज कर रहा हूँ, बाद में इसको काट दूंगा।
अब देखिए, ये कागज़ लगाने के बाद आगे 3 कॉइल हैं, 3 कॉइल हमने छोड़ दी और फिर कागज़ लगा दिया। ये 3 कॉइल का सेट छोड़ दीजिए और फिर कागज़ लगा दीजिए, फिर 3 कॉइल का सेट छोड़ दीजिए, फिर कागज़ लगा दीजिए। इस तरह से ये सेट आपस में टच नहीं होंगे। तो ये काम आपको दोनों साइड करना है। मोटर की जो दूसरी साइड है, इधर ये कनेक्शन वाली साइड है, दूसरी साइड भी इसी तरह से कागज़ लगाने हैं और ऊपर फिर कॉटन टेप मारनी है। तो हमने पहले उसमें ऑलरेडी कागज़ लगा के दूसरी साइड कॉटन टेप लगा दी है और अब हम कनेक्शन की तरफ से बता रहे हैं। दोस्तों, वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाती, इसलिए मैंने उस साइड आपको नहीं दिखाया है, क्योंकि सेम प्रोसेस है। इसी तरह से कागज़ आपको दोनों साइड लगाने हैं, बिल्कुल सेम प्रोसेस है, एक साइड से ही आपको दिखा देते हैं। देखिए, इस तरह से कागज़ आपको लगाने हैं। कागज़ लगाने के बाद इस पर अच्छे से कॉटन टेप मार दीजिए और फिर बाद में कनेक्शन करने हैं। और फिर कनेक्शन करने के बाद कनेक्शनों पर स्लीव वगैरह लगा के तार को निकाल के दोबारा से एक बार कॉटन टेप मार देना है। या कॉटन टेप आपके पास नहीं है तो आप धागे का भी यूज कर सकते हैं, धागे को डबल कर सकते हैं, डबल करके मार सकते हैं, वो आपकी मर्जी है, आप कॉटन टेप का यूज करें या धागे का। और फिर बाद में इसमें वायरनेस भी डालना है, दोनों साइड अच्छे से वायरनेस डालने के से ये अच्छे तरह से चिपक जाता है और कागज़ भी इसके बाहर नहीं निकलते हैं। तो वायरनेस डालने का ये फ़ायदा है। और जो तार छिल जाते हैं स्क्रू ड्राइवर से या कैसे भी, उन पे भी वायरनेस हो जाता है, वो भी टच नहीं हो पाते। तो दोस्तों, ये कॉटन टेप है, देखिए इसको मैं एक तार लेकर उसकी एक सुई बना लूँगा और उसके अंदर इसे पिरो दूँगा। दोस्तों, डेटा मैं आपको एक बार दोबारा बता देता हूँ इस पार्ट में, ठीक है, ध्यान से सुनिए। इस मोटर का स्टेटर साइज है 3.25 इंच, ठीक है, और 36 SLOT की मोटर है, 3 फेस की है।
ठीक है। और इसके अंदर पिच है 1 से 8, सभी कॉइलों में 1 से 8 पिच रहेगी। टोटल कॉइल 18 है, 6 सेट हैं, 6 सेट प्रति सेट में 3 कॉइलें हैं। कॉइल सभी कॉइलें बराबर हैं, सभी सेट बराबर हैं, सभी सेट की कॉइलें भी बराबर हैं, कोई छोटी बड़ी नहीं है। 20 नंबर गेज का यूज किया है पूरी मोटर में, सिंगल गेज है 20 नंबर। टर्न रहेंगे हर एक कॉइल में, प्रत्येक कॉइल में 75 टर्न किए गए हैं। और 20 इंच की ही कॉइल है, 20 नंबर तार से 20 इंच की ही कॉइल है, सभी कॉइलें 20-20 इंच की हैं। तो ये इसका डेटा है जो मैंने आपको बताया है। और मैं इसका टोटल वेट करके बताता हूँ। कॉपर का वेट किया तो हमने इसमें 4 किलो तार डाले हैं, ठीक है। और दोस्तों 1440 इसके RPM है। इसमें हम डेल्टा कनेक्शन करेंगे। कनेक्शन दो तरह के होते हैं, 3 फेस की मोटर में स्टार कनेक्शन, डेल्टा कनेक्शन। अगर हम स्टार करेंगे तो ये 2800 RPM में बन जाएगी, ज़्यादा स्पीड वाली बन जाएगी। लेकिन हम डेल्टा करेंगे क्योंकि हम इसे चक्की में यूज करेंगे, ठीक है। तो इसलिए हम इसमें 1440 RPM ही रखेंगे। तो इसमें डेल्टा कनेक्शन करेंगे। कनेक्शन का सारा मेथड और डायग्राम अगले पार्ट में, तीसरे पार्ट में हमने दे दिया है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पार्ट का लिंक दे दिया है, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो आप देखिए यहाँ से ऐसे पहले धागा मार लीजिए अच्छे से, कागज़ को बहुत ही अच्छे से लगाना है और ध्यानपूर्वक मारना है धागा। मैं अभी हल्के हल्का वैसे ही मार रहा हूँ और कनेक्शन करने के बाद, स्लीव लगाने के बाद इस पर दोबारा से अच्छे से टाइट धागा, टाइट कॉटन टेप मारूंगा इसमें, दोबारा से इसकी खिंचाई करूँगा। तो ये तो मैं अभी फ़िलहाल थोड़ा सा तार थोड़ा सा सेट हो जाए इसलिए मैं ये लगा रहा हूँ। दोस्तों इसके अंदर टोटल 6 सेट हैं और प्रत्येक सेट में 3 कॉइलें हैं, टोटल 18 कॉइलें हैं, ठीक है। और 6 सेटों के टोटल तार निकलेंगे 12 तार निकलेंगे, 6 तार अंदर की तरफ निकलेंगे और 6 तार बाहर की तरफ निकलेंगे। दोबारा से मैं बता देता हूँ, 6 तार अंदर की तरफ निकलेंगे क्योंकि अंदर की तरफ वो तार निकलेंगे जो कॉइल के लास्ट वाला जो सेकंड वाला सिरा हमने जो कि बाद में डाला था, सभी कॉइलों का जो सिरा है उनसे जो आउटर तार होते हैं वो अंदर की तरफ निकलेंगे। और जो इन तार थे जो हमने फर्स्ट सिरे में फर्स्ट सिरा जो हमने मोटर में डाला था तो उससे जो बाहर वाले तार निकलेंगे जिसे हम इन बोलते हैं। तो 6 तार बाहर निकलेंगे और 6 तार भीतर निकलेंगे। और कनेक्शन कैसे करना है अगले पार्ट में अच्छे से आपको समझा देंगे, बहुत ही अच्छा सरल तरीके से आपको समझाएंगे। तो इन 12 तार को हम कन्वर्ट करेंगे 3 तार के अंदर, 3 तार में हम कन्वर्ट करेंगे और इसे 3 फेस देंगे और मोटर चलने लगेगी। दोस्तों अगर आपको कोई डाउट कन्फ्यूजन हो तो कमेंट मुझे ज़रूर करें, मैं उसके ऊपर भी वीडियो लेके आऊँगा, उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊँगा। आप लोगों की सभी कमेंट को मैं इकट्ठा करके उस पर एक वीडियो बनाऊँगा, ठीक है। तो आप अलग-अलग तरह की कमेंट करें, अगर आपको पता हो तो ठीक है, अगर आपको कुछ नहीं पता है, कुछ डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। और स्टार डेल्टा कनेक्शन क्या है और स्टार में कितने टर्न राउंड होते हैं और स्टार कनेक्शन क्यों किए जाते हैं, डेल्टा कनेक्शन क्यों किए जाते हैं, इसके बारे में भी मैं एक वीडियो लेके आऊँगा, स्पेशल वीडियो जो होगी। तो अभी मैं वीडियो जो अपलोड कर रहा था सिंगल फेस की मोटर के बारे में अपलोड कर रहा था, इसलिए मैंने अभी तक कोई भी ऐसी वीडियो नहीं डाली है, स्टार डेल्टा कनेक्शन के बारे में आपको नहीं बताया है, लेकिन आगे मैं ज़रूर बताऊंगा।
तो दोस्तों इस तरह से आपको कागज़ लगाने हैं और उसके ऊपर कॉटन टेप लगाना है। कॉटन टेप से इसको बांध दीजिए, बाद में इसको टाइट बांध दीजिए स्लीव लगाने के बाद। दोस्तों इसके कनेक्शन कैसे करने हैं, 12 तार जो निकले हुए हैं उनके बारे में मैं अगले पार्ट में बताऊंगा दोस्तों। तो अगला पार्ट देखने के लिए और इससे पहला पार्ट देखने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर लिंक दे दिए गए हैं, वहां से आप देख सकते हैं।
दोस्तों शुरू शुरू में आपको कठिन लग सकता है रिवाइंड करना, लेकिन बहुत ही इजी है ये 3 फेस की मोटर रिवाइंड करना, और कनेक्शन भी इजी ही है, लेकिन शुरू शुरू में आपको थोड़ा सा दिक्कत आएगा, तो मुझे कमेंट कर दीजिए अगर कोई डाउट हो तो। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिए, दोस्तों में शेयर ज़रूर करिए, कमेंट करिए, और अगर चैनल को सब्सक्राइब अभी तक किया ही नहीं है तो ज़रूर कर लीजिए। और चैनल सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए और नोटिफिकेशन को चालू कर दीजिए ताकि सारी वीडियो आपको आसानी से मिल जाए। दोस्तों अब जो फालतू के एक्स्ट्रा कागज़ हैं मैं उनको काट लेता हूं। आप चाहे तो छोटे कागज़ भी लगा सकते हैं, लेकिन इतने छोटे भी नहीं होने चाहिए कि एक साइड दूसरे साइड से टच हो जाए, ठीक है। दोस्तों फिर मिलेंगे अगले पार्ट में, और अगले पार्ट में आपको बताएंगे कि इसके कनेक्शन कैसे करने हैं, डायग्राम से भी आपको समझा देंगे अच्छे से। तो गुड बाय दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले पार्ट में। जय हिंद, जय भारत।